सुबह के साथ बज़कर 29 मिनिट हुए फिल्म संगीत का कार्याक्रम यही समाप्त होता है यह स्री लंका ब्रोडकास्टिं कोपरेशन का विदेश विभाग है आपका पुराना साथ ही रेडियो सिलोन तो चलिए शुभारंत करते हैं पुराने फिल्मों का संगीत पुराने दोर की मशुर गाई का पारूल घोश की आज पुन्य तिती है उनको स्रद्धांचली के रूप में आज पुरानी फिल्मों की संगीत में उनही के गाने पेश करेंगे पारूल बिस्वास का जन्म 1915 में बरी साल में हुआ जो अब बांगलादेश में है तीन भाई बहनों में मशुर संगीतकार अनिल बिस्वास सबसे बड़े थे उनसे चार साल चोटी थी पारूल और उनसे भी चार साल चोटे एक भाई थे सुनील गीत संगीत उन्हें अपनी मा से विरासत में मिला था और उन्होंने अपनी मा जैसी ही आवास भी पाई है तो सबसे पहले हम पेश करेंगे नामस्ते फिल्म का गाना इस गाने को पारूल घोश और जीयम दुरानी ने आवसिंदी है डीयन मधोक ने लिखा है नौशाद अली ने संगीत दिया है बावरा बोलो बोलो क्या सुनाए है हम आपे पंची बावरा बोलो बोलो क्या सुनाए है तेरी मेरे कहानियां कारा जहान लगाए है तेरी मेरे कहानियां कारा जहान लगाए है तो बुच अपने फूल की याद में गुन गुनाए है वो तो भूच अपने फूल की याद में गुन गुनाए है तेरे बहार देखके खुना पबुला जाए है तेरे बहार देखके खुना पबुला जाए है हम आप पंची बावरा बोलो बोलो क्या सुनाए है हूख नहीं ये हूख है गाना नहीं ये हाए है फूख नहीं ये हूख है गाना नहीं ये हाए है शब नमबहा के आँख से दुनिया में गुल खिलाए है अमबवा पे पंची बावरा बोलो बोलो क्या सुनाए है अमबवा पे पंची बावरा बोलो बोलो क्या सुनाए है तेरी मेरी कहानिया सारा जहान गाए है तेरी मेरी कहानिया सारा जहान गाए है मशूर बांसुरी वादक पंचालाल घोश और अनिल बिस्वास बच्पन के दोस्त थे ये दोस्ती उस वक्त रिष्टे में बदल गई जब उनकी नौ साल की चोटी बहन पारूल की शादी 14 साल के पंचालाल घोश के साथ कर दी गई पारूल बिस्वास पारूल घोश बन गई अब हम पेश करेंगे तोफा फिल्म का गाना इस गाने को लिखा है नसर हाइदराबादी ने इमे राउफ ने संगीत दिया है तो सुनिए पारूल घोश के आवास में बोले साजान तुझे कैसे बताओं बरखक दिन है सावन की राटें बूद की जिमी जिमी विजली की घातें सपनों की लाशारे त्रीत की बतें कैसे सुनाओं तुझे कैसे सुनाओं तुझे कैसे सुनाओ बचपन गया और आज जवाने जीवन की रातों पे खाई जवाने कैसे उजाले लाई जवाने कैसे उजाले लाई जवाने कैसे सुध्राम तुझे कैसे सुध्राम कैसे सुध्राम तुझे कैसे सुध्राम थन्दी हावाम में वन लहराए थन्दी हावाम में वन लहराए अनिल बिस्रास और पन्नालाल गोश न्यू थीटर्स से जुड़े थे ये तो आप जानते ही है की न्यू थीटर्स की कोशिशों से भारती ये फिल्म्स में प्लेबेक आया 1935 में फिल्म धूप चाओ में पहली बार प्लेबेक टिकनिक का इस्तेमाल किया गया इस फिल्म के गानी में दो और गायकों के साथ पारूल गोश की आवास भी है अब हम पेश करेंगे आंदोलन फिल्म का गाना ये इस गानी को लिखा है इंदीवर ने पन्ना लाल गोश ने संगीत द्या है सुनिए पारूल गोश की आवास में राधाने की असे गावे क्यों मोहन पर आरेंगे खोले है दिल के द्वार क्यों राधाने की असे गावे क्यों मोहन पर आरेंगे राधाने की असे गावे क्यों मोहन पर आरेंगे राधाने की असे गावे क्यों एसी मिठी मोखन की मुरलिया जैसे तू के काली को ले लिया जगा है मन में प्यार क्यों प्री समसर आलेंगे राधा में की असे गावे क्यों मोहन पर आलेंगे राधा में की असे गावे क्यों होटों पे ना時 की मुतकाने भूँ घट में दो नेलादुञाने भूँ घट में दो नेलादुञाने बलकों पे खे इंतिजाज क्यों राज में पर आलेंगे राज में पर आलेंगे राजा में किया सिंहाद क्यों मौहन पर आलेंगे राजा ले किया सिंहाद क्यों उस समय अनिल बिश्वास अपनी एक मस्बूत पहचान बना चुके थे पन्नलाल गोश भी बानसुरी वादक और संगीत कार के रूप में सफलता प्राप्त कर चुके थे पारुल गोश अपने पती की चाया बनकर उनको साथ दे रही थी आनिको आवासेंदी थी अरुन कुमार पारुल गोश और राजेंडर ने नारेंद्र शार्माने लिखा था अरुन कुमार ने संगीत द्या था जागों हुआ सबेरारे जागों हुआ सबेरारे गई मिलन की रहन सोहानी जीवन रहन बसे रारे जीवन रहन बसे रारे जागों हुआ सबेरारे जागों हुआ जागी मेरे भागना जागे जागी मेरे भागना जागे अधियारा अधियारा हाँ के जागे मार जानी मेरे हादिना जानी प्रीद के प्यासे दने वने को प्रीद के प्यासे दने वने को ताले आफिरा दे ताले आफिरा दे तुम दी मेरे आशा पहन दे नवज रंकी कि रंक नहले तुम दी मेरे आशा पहन दे तुम दी मेरे आशा पहन दे नयन मिले नयन मिले खुवाब जाला नयन मिले खुवाब जाला पारुल गोशने गायकी को केरियर के लिए नहीं चुना था बलकी अपनी गरी परवार और पती को सपोर्ट करने के लिए गायन को अपनाया फिर उनहीं के लिए चोड दिया पुराने बहुत ही रेकोर्ड्स पर उनका नाम मिसिस गोश लिखा है अब हम पेश करेंगे हमारी बात फिल्म का गाना इस गाने को लिखा है नरेंद्र ने अनिल बिश्वास ने संकित द्या है सुनिए पारूल गोश के आवास में में बाद सबाद इसलाती ना मेरा गुंचा दिल को दूख गया है बाद सबाद इसलाती ना मेरा गुंचा दिल को दूख गया है जाद लगो को दूए दिना पेवान खुची ना दूद गया है बाद दगा गायल पे लगाना खाती क्या जो बिगड़ गई जो बिगड़ गई भो बाद क्या गायल पे लगाना खाती क्या ना नंगे से दिल की दिल साथ क्या जो तूट गया है तो तूट गया है बाद सबा दिखला मीना मेरा मुल का दिल गया है बाद सबा अब दिल में आशे उमीद नहीं दुखिया आँको मेरी नहीं अब दिल में आशे उमीद नहीं दुखिया आँको मेरी नहीं मालिक में ऐसा नसीब दिला मालिक ने ऐसा नसीब दिल जो आज मिला कर दूट गया है बाद सबा दिखला मीनाया मेरा मुंचै दिल मों दुखिया आए ज़ाम सबा पारुल ने बॉंबे टॉकीज पर ओडिशन दिया उन्हें वहाँ एक खसा रुपे महिने की तनक्वाह पर काम मिल गया साथी रेडियो पर भी गाने लगे पारुल का नाम 1922 की फिल्म बसंत की रिलीज के बाद पहली बार बातोर गाई का उभर कर आया अब हम आपको सुनाएंगे बसंत फिल्म का गाना पारुल गोश की आवास में इस गाने को पन्नालाल गोश ने संकित दिया है छोटी सी दुनिया रे मेरे छोटे स मन में चोटी से दुनिया रे बगिया में आशा की पुलवा फूले सकने मेरे जुन पे छूला छूले डोरी लगन की डारे मेरे छोटे से मन में चोटी से दुनिया रे मेरे छोटे से मन में चोटे से दुनिया रे सावन हसाए भादों डुलाए सावन हसाए भादों डुलाए मोरी कोजेल सदा मंगल मनाए कूके कूके साँच सकारे मेरे छोटे से मन में चोटी से दुनिया रे मेरे छोटे से मन में चोटी से दुनिया रे छोटी से दुनिया की छोटी छोटी बाते छोटी छोटी दिन चोटी छोटी राते दिन चोटी छोटी लाते छोटी लाते छोटी छोटी अमरी आ रे मेरे छोटी से मन में चोटी से दुनिया रे बसंत के बाद आई बॉंबी टॉकिस की सुपर डुपर हिट मूवी किस्मत के सारे गाने अमिर बाई करनाटकी की आवास में है सिर्फ एक गाना पारुल गोश की आवास में है वही गाना अब आप सुनेंगे इस गाने को लिखा है प्रदीब ने अनिल विश्वास ने संगीत आहे तेरी राथ हारो ले जोरो मरे जवाए मती हारे, मती हारे, मती हारे मेरे प्रिया से गई दूर जाए मैं हूं कितनी वास ती आगे तेरी जी कितनी दूर एक नदी के दो किनारे मिलने से मजबूर हाय, मिलने से मजबूर वलक से खड़ आखे राखिया बैते मिलने आत लगाए मिलने आत लगाए मती हारे, मती हारे, मती हारे मेरे प्रिया से गई दूर जाए आज की धर मैं चली एकेली काप रही मेरी जीवन बेली आज की धर मैं चली एकेली अगर मेरा दीपक बुच जाए किसी पेड़ के नीचे प्यारे पपी हाँ सदन से कहना प्यारे पपी हाँ सदन से कहना उनका जामन खीचे तेरी ज्याद में राथा मल गई दिल का दर्द सुपाए जिलिका दर्द सुपाए प्यारे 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 मेरे प्यारे प्यारे ज्वारभाटा, मिलन, कंचन, माला, लेडी डॉक्टर, इंसान, भावरा जैसे कई फिल्मों में पारुल गोश की गाय की सुनाई दी है ज्वारभाटा वही फिल्म है जिससे दिलिप कुमार जैसे अभिनेता हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को मिला अनिल बिश्वास पन्नलाल गोश के अलावा पारुल गोश ने रफीक गस्नवी, सी रामचंडर, नौशाद, पंडित गोविंदराम, ज्यानदत, आरसी बुराल, के सीडे जैसे उतक्रिष्ट संगितकारों के लिए भी गीत गाये थे 13 अगस्त 1907 को पारुल गोश का निधन हो गया अपने बहुत चोटे से केरियर में पारुल ने हिंदी बांगला के करीब 25 फिल्मों में 100 गाने गाये भारती ये संगित की दुनिया में पारुल गोश का नाम अमर रहेगा पुराने फिल्मों के संगित के कार्यकरम का आखिरी गाना स्वारगी कुंदनलाल सैगल साहब की याद में पेश करते है फिल्म का नाम है धूप चाओ इस गाने को आरसी बुराल ने संगित दिया है तीने के दाख ते इस घर को आख लग गई अंदे की लाटी तुही हाई तुही जीवन पुझ आरा है अंदे की लाटी तुही हाई तुही जीवन पुझ आरा है तुही आकर संभाल अप्रभू तेरा ही एक तहारा है तुही आकर संभाल अप्रभू तेरा ही एक तहारा है अंदे की लादी तुही आए तुही जीवन मुझी आरा है दुख तर्द की कठडी सर्मन है पग पग पर की रने का तर है परमेश्वर अब पतराख तुही तुही पतराख नहारा है अंदे की लादी तुही आए तुही जीवन मुझी आरा है जिन पर आशा थी छोड़ गये बालू के करों दे पोड़ गये मुमोड गये मन तोड गये अब जग में कौन हमारा अंदे की लादी तुही हाए तुही जीवन होग जारा इस गाने के साथ सुबह की सभा समप्त होते है अब सुबह के आठ बच कर एक मिनट हुआ ये स्रिलंका ब्रोडकास्टिन कोपरेशन का विदेश विभाग है आपका पुराना साथी रेडियो सिलोन आज हमें तकनीकी सहायता प्रदान कर रहे थे विमुक्ति इरोशन और वारुनी उत्पला को आग्या दीजे शुब दिन नमस्ते